नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर तरन तरन के नए हाईवेप पर एक कार खड़े ट्रले से टकराई चार नौजवानों की मौत एक गंबीर खाया संगरूर के लहरा का गमे हुआ एक भीशन सडखाचा एकी हुई मौत एक गंबीर खाया शाकोट मोगा नेशल हाईवेपर हाई टेक नाके पर एक देश रफ्तार कारने एसाई कुमारी टकर एसाई गंबीर खाया अरब भल चल विस्तार से जानकारी देती हुए भृतक नौजवानों के रिष्टेदार दिलबाक सिंग ने बताया कि सभी नौजवान श्री दरबार साहिब अमनी सर से माथा टेक कर वापिस गाउं गुरू हरी राई साहिब को लोट रहे थी इस दोरान हरीके के नस्दीक नए हाईवे पर एक कंटेनर खराब होने के कारण हाईवे पर ही खड़ा था जिसके पीछे एक अठर टायरी ट्राला खड़ा था वहीं धुंद अधिक होने के कारण स्विफ्ट कार उस ट्राले में चाठक रही जिस कारण कार सवार सभी गंभी रूप से घायल हो गए जब राहगीरों की मदद से उक्त नौचवानों को अस्पताल ले जाया गया तो वहां पर डॉक्टरों ने चार नौचवानों को मृत घोशित कर दिया मृत को की पहचान परमजीत सिंग गुर्दीव सिंग रोबिन प्रीट सिंग और राचपी में ले लिया गया है और परिवारिक सदस्यों के बियान कलम बद्ध किये जा रहे हैं परिवार जिस तरह के बियान दर्ज करवाएगा उसके मताबिक बंती कारवई की जाएगी भीकी मेंड से हल्चल के लिए भुबेंद्र सिंग की रिपोर्ट परिवार जिस तरह के खराब हो गया सिगा उदे विचे मगरों एक बड़ा ट्राला बजिदा लग्या उदे वेचे बाजिगा उस तो बाद सबाब आरा है रहा है रहाद गुरूर सा यह लाकिरे मुनेश की पांज़ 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 सिट का अर्तिस वार दबार साथ बड़ास के लगगिरा में सबाद कि अर्ति आदो क्रम आडि किन आहनो लाड़े मुनेश को DU मुदें नाड़ों पांज़ पांज़ींगा नागड़्सिट कर साथ बुरूर पलवंदर सेग तैम उम्र केनीग ही किडी बीधरे मूरे पीड़े त्रेंड़ेय दरैनाले बस् tas हिट एंड रन कानून के बाद संग्रूर के लहरा कागा में एक भीशन सडक हादसा हो गया जिसमें एक नौचवान की मौके पर ही मौत होगी और कार चालक मौके से फरार हो गया मिली जौनकारी की मताबिक पातड़ा लहरा गागा रोड पर धुंद के कारण वर्ना गाड़ी और स्कूर्टी में भीशन टक्कर होगी जिसकारण एक स्कूर्टी चलाने वाला नौजवान बीकर सिंग वेल्डिंग का काम करता था जिसकी मौके पर ही मौत होगी वे अपनी दुकान से घर वापिस आ रहा था इस दुरान पीछे वेठा नौजवान काला सिंग गंबी रूप से घायल हो गया जिसे उपचार है तो अस्पताल मे की रिपोर्ट की में होया है एक अपना लेरे का कि होया है लिल्या के चेश पीड़ा पंपय जी ते अंदर पंपते बैठे साब करने रहे सी इसाथ वजगे तकरीव नौ सबक साथ वेदा हास से शाम रात विले दा ते जो तो दी साब करने रहे को तन सनु वाज आई बहुत देखिया थिना थिए पिछे निगा मारी पिछे वाल पांपते रोड ते ताह उत्थे का एक्टिवा टुटे दीगी परी सी तो असी एक्टिवा को लोगे ता दो बंदे मतलब जड़े अटिवा थाइब कर रहे सी ओ खड़े सी ते मतलब उते उस टाइम वह बहुत पैजी हो एक दानामिकर सी ते कला सी काली दूसी मोटे आपनी कार च बठा के सरकारी ऑस्पिटल ज़ेगे ते बिकर बठानवासते कार मतलब होर मगाई थी तर दोस्ती ते परज़ाद की पिकर था मोटे अक्सपायर हो गया है खाने काया पहला एक्ट यह तो इस ताह सी वारी संग करांचाओं को बलों आ रहे सी सर जदो अपने आप ट्रावल पांप कोड़े पहुंचे आ है इदरों बार नांजिदी गडिया इदाय नंबर है गासर अच्छार सतर दी दासट वंजा इदे विच तैने चार मुड़े सवार सी जी जी नादी अधी बेच्च मारी एसकूट्र शाहकोट के नजदीक कामा वाला पत्तर में शाहकोट मोगा नैशनल हाईवे पर पुलिस द्वारा लगाए गए हाई टक नाके पर एक एसाई को तेज रफ्तार कारद्वारा टकर मार कर गंभीर खायल कर दिया गया मिली चौनकरी की मताबिक एसाई सुरजीत सिंग निवास तरफ से आ रही एक जन कार को रुकने का इशारा दिया गया इस दुरान कार चालक ने रुकने की जगहें तेज रफ्तार कार एसाई सुर्जीत सिंग में मार दी जिस कारण वे उच्छल कर कार की छत पर गिरे और कार डिवाइडर से टकराने के बाद एसाई के उपर चड़ किया गया जिसके बाद उसकी हालत को नाजुक देखती हुए जालंदर से डींसी लुध्याना रैफर कर दिया गया इस वके पर शाहकोट इंस्पेक्टर सुखजीत सिंग ने बताया कि पुलिस द्वारा कार को कबजे में लेकर ट्रेस कर लिया गया है जिसका चालक फरार है जिसके तलाश में छापे मारी की जा रही है जालंदर से पंकर श्रमा की रीपोर्ट कल सटेड़ कामारी पतन ते हालिटेक नाका लगा है उते एसी सुखजीत से अपनी टीम नाल चैनि कार रही है ते एक कुदरों कार रही तेज रुफतार जो लाके तो रुख्या और रुखंदी उजाए उनना दे बेच्चे गड़ी मार के गड़ी पिजा लिया थो जिसका कि यह से सुखजी सेंग दे काफी जारा सटा लगिया तो नहीं दोने लतादे फ्रेक्चर आगे नहीं ते विया स्पाइट थे उनना दे सटा जैनाद पर नहीं थे शावकूर्ट से में प्राइबट एक हास्पिल सदाना हास्पिल लगाई से उस्तो बाद नो राइफर कार फिलोर की गोपाल कालोनी नूर महल रोड में गतरात्री चोरो ने गूरु घर में से सेंद मारी कर हजारो रुपयों की नकदी और सिलंडर चोरी कर लिया इस समंद में जानकरी देती हुए प्रमंधक राजकुमार और पार्शद जैशपाल ने बताया कि गतरात्री चोरों ने सत्कुरु रविदास अम्रितवानी भवन गोपाल कालोनी नूर महल रोड में से मूँ बांदे हुए थे और उन्होंने गुरु घर की गुल्लक तोड़ दी वह गुरु घर में पड़े सिलंडर वा नकदी की चोरी कर फरार हो गए वहीं चोरी की ये सारी वार्दात गुरु घर में लगे सीसीटीवी कैमरों में कैध हो गई है जिसकी सूचना पुलिस क पाटी सहेत मौक्य पर पहुंच गए और जांच में जुट गए उन्होंने कहा कि जल्द ही चोरों को ग्रिफतार कर लिया जोएगा फिलॉर से पंकश्रमा की दीपो मैं रोड़ फलॉर गपाल करोनी अज स्वेरे जदो साड़े पाठी सहवान आया उन्हा ने देखिया के पिछे बड़ी कंद पाड़ के एक चोर अंदर एंटर होया सीसीटीवी कैमरे के साब नालते अंदरों साड़ी गोल के दे जो भी माया सी ओ लेके गए एक सिलंडर ले उनानों ने मतों खला रहा है का तोड़ पन किती है यो ना दी पसे इना किया जेता का प्रशाशन आगया प्रशाशन जदो फोन किता प्रशाशन और उसे बेकता है दस-पंदर भी मेंट चा आगया से तो इस वही सीटीवी कैमरा लगा जी हाँ कैमरे देवेश को आया पुलिस ने नाबालिक लड़की को नशीला पदार्थ खिला कर उसके साथ दुशकरम करने के मामले में एक युवक को ग्रिफतार किया है इस आरूपी की खिलाफ पोस्को एक्ट के तहत मामला दर्च किया गया है पुलिस सदिकारी ने बताया कि आरूपी का नाम अमरभीर सिंग है जो की गाउं गहरी मंडिका रहने वाला है वही पुलिस सदिकारी ने बताया कि वर्ष 2021 में भी एक मामला सामने आया था जिसमें एक आरोपी अमरितपाल सिंग जो की भगोडा था उसे भी ग्रिफतार कर लिया गया है तो वहीं पीडित परिवार ने बताया कि अरोपी अमरबीर सिंग रूबल के परिवार वाले उन्हें जान से मारने की धमकियां दे रही हैं पुलिस साथिकार ने बताया कि दोनों के खिलाफ जांच की जा रही है और कानून के मताबिक उचित कारवई की जाएगी वहीं जब उनसे पूछा गया कि बिडित परिवार को जान से मारने की धमकियां मिल रही है तो उन्हें कहा कि उन्हें अभी इस बारे में कोई जानकरी नहीं है अगर उनके पास इस सबंदी कोई शिकायत आएगी तो उसके अनुसार कारवई की जाएगी अमिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट सब्सक्राइब कारवई किती है एक असर हनु काल दिया थ्रैट को लाँ बहुत आ रही है ने मेरी ये बेटी है बहुत जादा हनु दो तिनना साला तो तांक कालता है प्रवई के आणके साधे हती पैंदे रहे बड़ा हत पलाईदे अगे जोड़ दे रहे हैं पी हा सुदर जा सुदर जा सुदर जा एक असर ने लिए ना ये समयदा रहा इन्हें कुडी दिन आले होटला जिकाड़के जबर दस्ति कर दा रहा निशा करांदा या बहुत जा कि अपर पर जेड़े अफेर दर्ज किती गिए कि हों तक की मुटली जानकरी सामने आई इस्टिकेशन होई या कंप्लेंट दी अफेर दर्ज होई या फेर देवेचे अमन दीब सेंग रूबला पुतर पलबीर सेंग गरीदा और रेस्ट कीता गया जी रेस्ट करके साड़ी प्रभा को सु व्यवस्थित करने और शहर में भीड कम करने के उदेश से एक आन्य पहल में पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा के नेत्रित्व में जालंधर कमिशनरेट पुलिस ने रहीडी वालों के लिए पंधर हैं स्थलों की भेचान कर शहर को चार जोनों में व्यभाचित किया है इस समंध में जानकरी देते हुए पुलिस कमिशनर ने बताया कि शहर में ट्रैफिक जाम का मुख्या कारण स्थारीट मार्किट है उन्होंने कहा कि समस्या से निपटने के लिए निगम कमिशनर आदित्य से मिलकर कमिशनरेट पुलिस त्वारा चार जोन बनाए गए हैं और सट्रीट वेंडरों के लिए पंधर हैं स्थान चिन्हित किये गए हैं वे उन्होंने कहा कि जाल अंधर में चल रही ट्राफिक की समस्या का स्थाई समाधान निकालना समय की मुख्य जरूरत है उन्होंने कहा कि ये रोड मैप यातेयात की भीड को कम करने की दिशा में एक सक्रात्म कदम है जो यात्रा के समय को कम करके नागरिकों की जीवन की गुणवत्ता में सुधार करेगा और भारी यातेयात की कारण दुगटनाओं की जोखिम को कम करेगा उन्होंने कहा कि जाल अंदर शहर में अवैद अतिक्रमन को खत्म करने और यातायात को सुचारू बनाने के लिए एक विशेश अभ्यान शुरू किया गया है और इस लक्षे को प्रापत करने के लिए अतिक्रमन के प्रती जीरो टॉलरेंस की निती अपनाई गी है उन्होंने कहा कि शहर में चार निद्रिष्ट शेत्रों में 15 वेंडिंग पॉइंट स्थापित किये गए हैं जिससे रहडी लगाने वालों को काम करने के लिए एक नही जखहे मिल जाएगी उन्होंने कहा कि वेडिंग जोन में फेरी वालों को पानी और बिजली सहित सभी आवश्यक सो विधाएं प्रादान की जाएंगी और शेत्र की सुरक्षा सुनिश्यत करने के लिए एमर्जंसी रिस्पॉंस स्पोर्ट रियमित गश्त करेगी पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा ने आगे जानकरी देते हुए बताया कि गाड़ियों को शिफ्ट करने के लिए शहर को चार जोन में बांटा गया है जिन में ट्रांस्पोर्ट नगर इंडरस्ट्रियल एरिया भगत सिंग कालोनी मकसूदा ब्रिज सोडल मंदिर से मजार साइ ग्रीन बेंट नजदीक काली मंदिर रोड के पास चारा मंडी के पास लम्मा पिंट चॉंक गुरू गोविंद सिंग वैन्यू मार्केट वेरका चॉंक और लद्देवाली से फोकल पॉइंट के पास ब्यांत सिंग पारक शामिल है जालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट बेसिकली एदना सिगा कि कोई महिना पहले है अपना ट्राफिक दी प्रॉब्लम नो एड्रेस करते होए नो टॉल्डरेंस जोन कुछ बनाए सिगे जिदे स्तारा रोड सी गिया ते एक ही पॉइंट सी गए एक महिना होगी इस महिनों चलते होए काफी दा फरक आया है ते करते हैं इना दी मदद नाल इना ने वेंडिंग जोन्स कुछ डिक्लियर किते हैं कि जड़ी वी डी फड़ी वाले सी इनक्रोच्मेंट सी गिया फुट पाथ जड़े ब्लॉक किते होई सी गे उना दा हल जड़ा है और कॉर्पेशन कमिशनर साब ने एक अड़े आए ते त जेवें की रहन दी जगा उन्होंनों इर्माक जगा दवांगे पानी दा सप्लाइ दवांगे बिजली दवांगे उते ट्वालेट भी बनावांगे जड़ी पब्लिक होथे आंदी होती दी सेहूलत देलिग ते दिनाल शहर ते ट्राफिक ती बहुत समस्या रहन दी है उन् जेड़े प्रड़क्ट्स वेच रहे हैं जेड़े वेंडर्स है इना दे बिजनस नों वी एक अच्छी ऑपर्चुनिटी मिलेगी ग्रो करन देली अग्रीड है क्योंकि उन्हानों सारी फसिलिटीज होती मिली है उन्हादी जेड़ी कोई हरास्मेंट किते होंदी सी ओ बिल एक्टिवा स्विफ्ट कार और ट्रेक्टर ट्राली में टक्कर हो गई इस हाथसे में एक्टिवा सवार गंभीर घायल हो गया जिसे इलाज के लिए सिवल हस्पताल फिलॉर में भर्तिक करवाया गया है वही घायल की पहचान आकाश दीब के तौर पर हुई है जो कि लाडो चालक ट्रेक्टर ट्राली को क्रॉस कर रहा था जिसे बचाने के लिए कि चकर में ट्रेक्टर ट्राली बाईं तरफ से दाईं तरफ चली की जिसकारन फिलॉर की तरफ जारही स्विफ्ट कार ट्रेक्टर ट्राली में जाटक रही जिसकारन स्विफ्ट कार बुरी तरह से शत सामने गड़े एक्सीडेंट होया जी एजड़े ट्रेक्टर आड़े आए फलोर तो नगराली साइड़नों जा रहे थी या एक्टी वाले क्रॉस कर रहे थी क्रॉस करने टाइम में उनु बचांदे चेकर जोना ने ट्राली इदर की तिया तेदो सिफ्ट कार आरे थी स्विफ एक्सीडेंट केस आया जिड़ा अकाश्टीव नामा मुंड़े लड़के लड़के था एच्टी एफसी बैंक लोड़ो वाल अथी काम करता है एक्सीडेंट होना कर साथे को राग लेकी आए से फिलहाल पेशेंट होदा थोड़ा या होश्विच हैगा वाल लातते साथ ल हो गई जिसकारण दोनों पक्षों के लोग खायल हो गए जिन्हें उपचार हित्तु अस्पताल में भरती करवाया गया इस मौके पर कार सवार के परिवारिक सदस्यों ने बताया कि उनका लड़का एक प्रोग्रम से आ रहा था कि इस दोरान उसकी कार फौचियों की गाड कर चुकिया जा रहा है गलती फौचियों की थी जो की गलत दिशा से आ रहे थी इस तरह उन्हें इनसाफ मिलना चाहिए तो वहीं पुलिस चौंकी खासा के अधिकारी ने बताया कि एक कार और आर्मी की गाड़ी में टेकर हुई है जिसमें दोनों पक्षों के लोग घायल ह हुए है और दोनों पक्षों के ब्यानों के अधार पर कारवाई की जा रही है अमरी साहर से हल्चल के लिए सुनेल खोसला की रीपोर्ट अधिकर यह फिर अध्सानी इंटी में टेका लेगी ते दो मजरूम जर्मीन दे ब्याँ लेया रहे है अर्मी अधिर ड्रेवर दे प्रावीर प्राइवर लाप्री लेया रहे ए ते कर उस परच्णा नहीं करते तक तपी तरने तपीश सार एक तर द स्विलें तर लाओना केड़िए और साइट तो लियागे गड़ियों करते हुद में उनना वगड़ा लार बियाँ तो तो नो है दिते हा जाव हम ने सब जातु नद तो लेका हैं तो तब तीजे ने कमने के हैं सेंट सोल्चर ग्रूप ऑफ इंस्टिटूशन्स के आर इसी केंपस में ग्रूप की समु शाखाव ने मिलकर लड़कियों की लोड़ी बड़ी ही धुमधाम से मनाई जिसमें सभी स्कूलों कॉलिचों के डायरेक्टरों प्रिंसीपलों वसमु स्टाफ मेंबर्सनी ग्रूप के चेयरमेन अनिल चोपड़ा एवं वाइस चेयरपरसन संगीता चोपड़ा का स्वागत हिंदू संस्कृती के अनुसार किया जिसमें चात्राओं ने गिधा वस्वा समाच में लड़कियों की प्रती सोच को उंचा रखने का संदेश था यही नहीं इस सामारों में प्रसिद कॉमेटियन जतिंदर सूरी चंदर मोहन वगायक धरमवीर धामी ने गेस्ट प्रस्तुती देकर दर्शकों को मंत्रमुग्द कर दिया जालंदर से हल्चल के लिए क सामारों में आखने के लिए जालंदव को बेंगे onखित्व को उंचाना वाइ हल्यू था इस सामारों में बीचर दर्शकों के लिए मटारे से का भालberry जुती तर्शक काद ड़ीगे का दिपत्पत्ण देकर दोगियों में रखने किवेध्यों अगै göreति संदर मोहनali भार जािता वारी का नलुडा न्यायाओ हो वर देपि लिवा देख जड़ा हम तेख भार जड़ा जाम जड़ा समी दैख high जजा दोद्का लारर आग्तिन वाल्यदी आग्तिन वाल्य पुलिकरावारे कर दो ते बसी दे आर्वाया ब्लुकरादे जो को से भासाँ जो कर दो पूरी फोल्ट कर सका दो हो कुले तरहिए नियारी वारि है को राई दी रूब कोले मंचिरिक कदे नी ताई दी को भी तुरो पहार बाने चांका राई दा सचना दिनार तो कनेक महीदा, सोने आदे नार तो कनेक महीदा जड़ा पंजाब और उत्तर पारता है, खुशियां पर रहा है, वो दे उत्ते आज लोडी दे उत्ते मैं सेंट सोल्जर ग्रूप ऑफ इंस्टिउशन, ते सारे डेक्टर, फिंसिपल्स, मैंजिंग डेक्टर और बच्यानों बहुत-बहुत मुबारख वाता है सेंट सोल्जर ग्रूप ऑफ इंस्टिउशन वलोडी दातिहार बहुत तुमताम नल बनाया गया, जिदे बेटियां दी लोडी मनाई जान दी है बेसिकली, क्योंकि तीयां जड़ियां हो कारदियां नियां होंदी है, और एक समाज, अच्छे समाज ता जड़ा हैगी है, उ बच्चे पूरी दुनिया दे विच अपने मापे हो दा, अपने ठीचे सा नाम रोशन करन, सब नू लख लख बदाई, और लोडी दी अगनी दे नाल जड़ी है, सारे गाम मेटचान, सारे पासे खुशियां रहन, और सारे जड़ी है, ऐसे पारत पूमी नू पूरी तरह स करके सेंट सोलजर दा नाम जड़ा है, और अननेस जगह दाई भी जित्ते जिते जाना है, संसकारा नाल ओत प्रोत होते हुए, प्रेम दी लहर बान दे हुए, खुश भी रहन गी है, और खुशियां भी बंडन गी हुए, अमरिस सर पूलिस द्वारा आम लोगों से सीधी बातचीत करने के उदेश से और आम लोगों के लटकते आ रहे केसों का निप्टारा करने के लिए पुलिस पब्लिक मिटिंग की शुरुवात की गी, जिसमें अमरिस सर के पूलिस कमिशनर गुर्परिस सिंग भुलर विशिशतार पर पहुंचे और लोगों से सीधी बातच भी दिये, इस वाके पर पुलिस कमिशनर गुर्परिस सिंग भुलर ने कहा कि आम लोगों से सीधी बातचित करने के लिए पुलिस पब्लिक मिटिंग की शुरुवात की गी है, जिसमें वे खुद लोगों से बातचित कर उनकी मुश्किले सुन रहे हैं, और उनके पैंडि सिंग दी, आम लोकां दे भी दमेंदे भी चाहें और आम लोकां नहीं हैं जोटी मोटी कंप्लेंट सी हो भी इतनी हैं, बहुत सुने सुझे आवाए, मेंली सुझे आप जिड़े सीगे, वह ट्राफिक ना रिलेटेड है, जा एनक्रोच्मेंट ना रिलेटेड है, वह सी पावर्ड बैकवर्ड लिंकेज़ पिछे काफी रिकावरीज होई हैं, तो होर भी ऐसी जड़ी कैमपेन हो दे गेंस्टो होर तेज करांगे, तो दैट असी बिलकुल जड़ तक पहुंच सके भी सबलाई कितों हों दी है, जो ये मेन डबांड सी, पीसी आर दी, वहिकल दी सब्सक्राइब करांगे, जो बेस्ट पॉब्लिक इंटरेस्ट होई हैं, बाकी जड़ा लूगता हैं, तो दर्वार साथ जान वास्ते जड़ा रस्ता हैं, तो कॉर्परेशन ना मिलके, आज जी इमिजेडली असी पोड़ उते लवादने हैं, और उन्हों दर्वार साथ ज जागरती जीवन वेलफियर सोसाइटी, अमिसर की और से अपने सिलाई सेंटर में च fluorाव के साथ बेटियों की लोहडी मना गी और इस त्युहार की महत्ता को बताते हुए, लोगों को बेटियों की लोहडी मनाने का संदेश दिया। उन्होंने कहा कि हमारी जीवन शाली में चाहे काफी बदलाव आया है लेकिन अभी भी लोग लड़कियों से अधिक मोह लड़कों के साथ दिखाते हैं और लड़कियों के साथ पक्षपात किया जाता है जिसके चलते उनकी और से बेटियों की लोड़ी मना कर लोगों को लड ओलो मिरा प्राइला कि तक है मैम ने जोती मैम पृवलों ने बहुत वडिया सनुश्कोंदे ने और लोडी से अपक भी आए ने सारे बच्चे अजड़े ने बच्चे बहुत वडिया सिक देने मैम को लोडिया जोड़ें जोड़ा पाया वा, पंगड़ा पोना सारा फंक्ष यहां जी सर नू करना चाहिए वा हार था खुले दे सारे बच्चे अनु उसूलत मिले बच्चे जड़े कामकार तो फ्री बठी यह चलो इन्ना मसलाइब गए अपना कोई काम थे खोल सकन गे ते काम खोलना गे अपना थे कारदा थोड़ा बहुता बच्चे अपना कारदा थ अब जागरती जीवन वेलफेर सुसाइटी कैशियर आज इस इस इंटर दिवीचे ना लड़कियां दिखा रहे हैं कि लड़कियां वह मेशा अग्य बतना चाहिए था कि यह जदो भी देखी देखिए लड़कियां लोडी बड़ी तूंताम ना मनाई जानती है लड़कियां वेले लोकी चुप चाप रहे हैं अग्यां लड़कियां हार प्लेटफॉर्म चे जा रही हैं तुसी देख्या है बैंक काच देखो किसे इंप्राइट देख लो लड़कियां वज चरके अपना उपराला कर रही हैं वर्ल्ड वाइड स्कोप ट्रस्ट यूके के सरपरस्त पिंदू जोहल यूके बाहडा परिवार के और से हर वर्ष की तरहें इस वर्ष भी 5101 नव जन्मी बेटियों की लोडी गाउ घुडका के जोहल फॉर्म में डाली की ये स्तमागम पंजाबी गायक मनमोहनवारिस स्पी सरपजीत सिंग राए अमरीक सिंग सैनी यूके अनूप कोशल एडवोकेट अश्वनी कुमार वह उनकी समूची टीम की और से करवाया किया जिसमें पंजाब विधान सभा के स्पीकर कुलतार सिंग संध्वा ने लड़कियों के सशक्तिकरन पर बल देते हुए माता-पिता को अपनी बेटियों को उच शिक्षा दिलवाने के लिए कहा ताकि वे पड़ लेकर आतम निर्भर बनने के साथ साथ देश के आर्थिक समाचिक विकास में बराबर की हिस्सेदार बन सके उन्होंने कहा कि हमारे गुरूओं ने भी हमें औरतों का सम्मान करने का संदेश दि सशक्त बनाना है जिसके लिए सरकार द्वारा लगातार एहम प्रयास की जा रहे हैं इस वके पर मंत्री कुलदीप सिंग धालीवाल द्वारा एंजियों को अपने फंड में से 5 लाख रुपए देने का एलान भी किया गया तो वहीं स्पीकर कुलतार सिंग संधवा मंत्री क रम शंकर जिंपद्वारा ग्यार हैं बच्चियों का सन्मान भी किया गया इस समागम में पूर्व केंद्रिय मंत्री विजय सांपला ने भी बच्चियों को आश्रवा दिया और जोहल परिवार को शुब काम नहीं दी इस मौके पर गाय कमन मोहन वारिस, कमल हीर, फिरोज अपने गीतों के साथ हाजरी लगवाई इस दुरान संत गुरुचरन सिंग की और से आई हुए महमानों को सन्मानित किया गया इस मौके पर स्स्पी जालांधर मुख विंदर सिंग बुलर, विधायक शीतल अंगुराल, पंजाब एग्रो की चेर्मेन मंगल सिंग, स्ट्यम अमनपाल सिंग, आपनिता, जुगिंदर सिंग मान, प्रोफेसर, प्रेम कुमार, अविनाश चंदर कलेर, हर्मिंदर सिंग बसरा, डियस पी, दविंदर अत्री सहतान्य लोग भी मौचूद रही। जालंधर से पंक शर्मा की रिपोर्ट लेकर महें लेकर बात्साव लेकर आहे हैं डियना ने मैंनु इस मभार्य मौकित अ lot are लेकर साथे लिए मनु अध़्त इंता साथा बाली सहाव और वार्चाव निंना दे सकता जिए वाकि सारे दर्शन होगे, मान सहाव होना दे सारे जोड़े अगे लिए वर्वु बट्य आपना योगदान पॉंदी है इस वार्वी जड़ा हैगा वो 5 जनवरी तो लगातार जड़ा हैगा वो समाजिक सेवा दे जड़े कम है गया वो संस्ताबलों कीते जा रहे है जह में की खुंदान कैमप हैगा उसो आफ आखा दी अकानदा कैम्प हैगा उसो बाद जडियां ज आज जड़ी सेखिए कवंचा सो बच्ची अंदी लोडी जड़ी सीगी वो पाई गई है संस्थाबलों हरेक साल दीता न फिशले 13 साल तो यह तेरमा प्रोग्राम है गा जड़ा की लगातार संस्था जड़ी है एक कम जड़ी हो कर रही है एता मेन मंतब एह है कि बच्ची समझें बच्ची और बच्चे जड़े यह वोई कोई है आज पेंड़ कोड़का विखे हर साल दीतना लगा तारे 13 साल जड़ा तियांदी लोडी दा प्रोग्राम कराया जा रहा और यह जोजक जड़े वर्ल्ड वाइड स्कॉप वेलफिर सुसाइटी जड़े पिंदू ज साथी जड़े है ओरे शवेज़े अपना योगदान पाक हर साल तीयादी लोडी दा जोजन करते हैं और मैं देख दर रहे हैं कि हर साल एजड़ा तन वद्धा जा रहा है और एस साल ए आकभजा सूँ हैं लड़कियां दी जो बहुत बढ़ा जड़ा उपड़ हुपर लाया आज बेटियां दा सम्मान गिता जाए रहा है और बीठीयां जडिया जडिया देश देवेचा पड़ी स्वा माने बारै यह, ऑचाहे स्पेस देवेच जाना हो अन्य छाहे वं इस पेस छटन वाले साटेलाइट त्यार करन वाले साइंटिस्त दे रूप ज़ह प्रशाशनिक सेवामा दे रूप चौन चायो समाज दी सेवा दे रूप दे बचौन हर खेतर दे बच जड़ी है महलामा दा जड़ा अक्ष जड़ा देन प्रती दिन वद्दा जा रहे है अपने रूप दे बच भी जदो किया यह नहीं अर्द नारीश वर रूप दखाया ब बिना साड़ी जड़ी जिने सनु जरन जितना अज्जा कि जननी नहीं ने साड़ी मात आने किसे रूप चपा जिनने प्राणी इतने मधूर जाएं सो एड़ा क्यों साड़े सिल्सार देवेचे बड़ी बड़ी गाल सी एक ग्रावट आगे किसे टाइम देवते आके और सन जिलाबार एसोसेशन की और से लोडी का परव बड़ी ही उत्सा के साथ मनाया गया इस दोरान विशेश तोर पर सेशन जज निर्भो सिंग गिल उपस्तित हुए आयोचन के दोरान कारेकरम की शुरात लोडी जलाने की रस्म अदा कर की गई जिसके उपरांत कला कारों ने पंजाबी लोक गीत कारेकरम पेश किया इस दोरान सेशन जज निर्भो सिंग गिल्व प्रधान अदित्य जयन ने सभी देशवासियों को लोडी पर्व की शुब कामनाय देती हुए कहा कि हमारी सभ्यता में इतनी एकता है कि हम सभी तुहार एक जुट होकर मना रहे हैं वही उन्होंने कहा कि आजकल की युवाओं व बच्चों को भी अपनी संस्क्रीती से जोड़े रखने के लिए ऐसे आयोचन करते रहना चाहिए इस अफसर पर उपस्तित वकीलों वह सदस्यों में एडवोकेट सिम्रन चड़ा, एडवोकेट मोहित, एडवोकेट राजकुमार भला, एडवोकेट सुभाश सूध, एडवोकेट अंजू, एडवोकेट मन्जू, करन कालिया, संगीता सोनी, पृतपाल सिंग सचेव, वह अन्य वकील भी उपस्तित रहे, जालंधर से पंकश्रमा की रीपोर्ट पैश्री जिनादी मेर्जिस होई आने, या जिनादेकार कोई बेटा या बेटी होई है, उन्हानी डाल-डबल भुपार्ट लोडी का त्योहार पंजाब का सांस्कृतिक और पंजाबी विर्से से जुड़ा त्योहार है, फिरोसपुर के जिला प्रबंध की एक कॉंप्लेक्स में सामाचिक सुरक्षा और स्त्री वववाल विकास व्यभाक के सायोग से बेटियों की लोडी का पर्व मनाया गया, इस वाके पर डिप्टी कमिश्वर राजेश धिमान ने कहा कि लोडी का त्योहार ना सिर्फ लड़के की जनम की खुशी में मनाया जाए, बलकि बेटी की लोडी भी मनाई जानी चाहिए, उन्होंने कहा कि आज के समय में बेटियां भी किसी भी शेत्र में पीछे नहीं, बलकि के शेत्रों में लड़कों से भी आगे हैं, उन्होंने कहा कि लड़के और लड़की में किसी तरह का भीदबाव नहीं करना चाहिए, क्योंकि आज के समय में बेटियां समाच की शान है और वह हमारे समाच का नाम रोशन कर रही हैं, इस वाके पर होनहार स्कूली चात्राओ को सनमानित भी किया गया, फिरोसपुर से हल्चल के लिए मंजीत सिंग की रिपोर्ट। सफाई मजदूर यूनियन द्वारा प्रतेक वर्ष की तरहें इस वर्ष भी लोडी का त्योहार नगर निगम कारयले परिस्तर में अध्यक्ष विनोध बिट्टा के अध्यक्षता में हर्शो लास के साथ मनाया गया और रंगा-रंग कारेक्रम का भी आ योचन किया गया गय इस अफसर पर डिप्टी कमिश्णर कम निगम कमिश्णर घंशाम थोरी मुख्यर उपसे शामिल हूए इस अफसर पर धोल की थाप पर मिलकर भांगडा भी डाला गया इस अफसर पर सफाई मजदूर यूनियन के प्रधान विनोध बिट्टा ने कहा कि सफाई मजदूर यूनियन द्वारा प्रतेक वर्ष की तरहे निगम अधिकारियों से मिलकर लोडी का त्युहार मनाया जाता है। अमरी सर से हल्चल के लिए सुनील खोसला करीब। अमरी सर पिंचरा पोल गोशाला की और से गोश सेवा के संकल्प अभ्यान के तहत फोकल पॉइंट स्थत गोश अला परिसर में कारिकरम का यूचन किया गया। जिसमें सभी नगरवासियों को एक कदम गोश सेवा की तरफ बढ़ाने के लिए प्रेरित किया गया। इस अफसर पर संदीप अगरवाल, संजय अगरवाल, मनीश बांसल, मनु सेठ, अंशुल अगरवाल, अमित अगरवाल और विकास जाने कुल साथ गाएं को पंडित हरी शास्त्री जी द्वारा पूरण विदी विदान से पूजन कर गोध लेकर उनकी सेवा का संकल्प लिय इस अफसर पर फोकल पॉइंट के प्रधान संदीप खोसला ने कहा कि एक गोमाता की खुराक का खर्च प्रती दिन 70 रुपए के हिसाब से केवल 21 रुपए प्रती माह है जो कि प्रते एक परिवार बड़ी ही आसानी से गो सेवा के निमित गोशाला में देकर पुन्य लाब प्रापत कर सकता है अबनिसर से हलचल के लिए सुनीर खोसला की दिप आज भी साथ परिवारा ने गोउमाता नो डॉप्र कीता डॉप्र करना मतलू है कि उस गोउमाता दी सारी उमर दी सेवा लैनी और ओधा खान पान दा खर्चा लिड़ा गोउशाला नो देना और गोउ तक 35 गोउमाधा अडॉप्र हो चुकी है और सभी चाहना की, पांचो चाहली गोउमादा अमरीशाधी सटका दे है अजी सारे नो अंदर लेना चाने है मैं संधीप अगरवाल अपने सारे दोस्ता दे फैमजी दे नाला जी पिंजरा पोल बलो जो उपराला किता गया है अपना अपना डॉप करना वह दे वीच मैं मैं भी सारे परिवार नाला शरी किता है एक बड़ा अच्छा प्राला है जो असी धाड़े हिंदू समाज दे वीच इक पास से तसी कन्या आगे जी गामा जिरी आंगी है और नानू श्रॉटर किता जंदा मारे जंदा दूसरे पा आप देंगर को सब्सक्राइबुलब आतरर हिए लिए जिस अपना हुआज दिद्वाश्यार जुंडशार शिला हरीद्वार में जाकर नारायन बली करवाई की जिससे संप्रदाय के पांडेज्री ने विदिविधान से संपन करवाया इस अफसर पर महांत पवंदास महराच पट्टी वाले, महांत हरी राम दास जी महराच चालांदर वाले, महांत पवंद कुमार दास रुड का खुर्द वाले, आचार्य अंबरीश्तिवारी, आचार्य संजे वेदवाल पूर्व पार्शद दीपक शारदा, धरमपाल शर्मा रिंकु कुमार लाडी कुमार दमन कुमार अमन कुमार दिबाकर शर्मा और दिल्ली से बीना भी मौचूद रहे हरीदवार से हल्चल के लिए कैमरामेंट संदीप शर्मा की रीपू किशनलाल सेदाना अपनी सासारी क्यात्रा पूनकर प्रभु चर्नों में जाबिराचे हैं उनके आत्मिक शांती हेतू रस्म किरिया श्री सत्य नरायन मंदिर नस्दीक स्टी कॉलेज चाल अंदर में की की इस मौके पर पंडितों ने श्री गरुड पुरान जी के पाठ का भोग डालका स्वर्गे किशनलाल सेदाना की आत्मिक शांती हेतू प्राथ्रा गी इस मौके पर परिवारिक सदस्यों में बेटा रोहिच सिदाना, कीमी सिदाना, अमन सिदाना, निती सिदाना, कोमल आनंद, अशोक आनंद, हेमा सिदाना, सहिद, राश्रीतिक, सामाचिक और धार्मिक वरक से जुड़े लोगों ने स्वर्गे किशनलाल सिदाना को भाभीन शर्थांच्ली भेटकी शर्थांच्ली भी मार भूता मारो उश्चरु पेर बिरिगश्च्छ। और आप आन्त में हल्चल की गतिविधियों पर एक नजर फिर से तरन तरन के नए हाईवेप पर एक कार खड़े ट्रले से टकराई चार नौजवानों की मौत एक गंबीर खाया संगरूर के लहरा का गमे हुआ एक भीशन सडखाचा एकी हुई मौत एक गंबीर खाया शाकोट मोगा नेशल हाईवेपर हाई टेक नाके पर एक देज रफ्तार कारने एसाई को मारी टकर एसाई गंबीर खाया इसके साथ ही अब तक लिगती विधियां समप्त होती है और ताजा जौनकरी के लिए देखते रही हलचन झाल झाल झाल